अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में सिक्स समुदाय पर हुए हमले में अब तक करीब 25 लोगों की मौत की खबर सामने आई है जिसमें भारती सुरक्षा इजन्सियों ने ऐसी अश्रक का जताई थी कि गुरुदवारा अटैक अफगानिस्तान में अलप संख्यों को पर पाक प्रायोजित हमले के एक शुरुवात हो सकती है हमले की जिम्मेदारी स्लामिक स्टेट खुरासन ने ली थी लेकिन भारती सुरक्षा इजन्सियों का मानना है कि गुरुदवारे पर हमला आई-एस-आई की मदद से हक्कानी और लश्करे ताइबानी की थी बता दे कि 24 घंटे के भीतर काबुल में दो हमले हुए पहले हमले में अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में मौझूद गुरुदवारे में घुसकर बुदवार को भारी हत्यारों से लैस एक आत्म घाती हमलावर ने गोली बारी की इस हमले में कम से कम 25 लोगों की मौत हुई वही आठ लोगों के घायल होने की खबर आई जबकि दूसरा मामला क्रिमेशन ग्राउंड से 50 मीटर की दूरी पर हुआ जहां गुरुदवारा अटैक में मारे गए लोगों का अंतिन संसकार किया रहा था गुरुवार को हुए हमले में एक व्यक्ति के घायल होने की खबर है वही भारत ने इस हमले पर गहरी चिंता जताई है और सिक समुदाई की सुरक्षा सुनश्चित करने के लिए परतिवत दिखाई है भारती विदेश मंतरी एजजेशंकर ने घटना की जनकारी सामने आने के बाद अपने बयान में कहा क्रिमेशन साइट के नजदी धमाकी की खबर से चिंतित हूँ हमारा दूतावास काबुल के सुरक्षा अधिकारियों के साथ संपर्क में है मैंने उन्हें क्रिमेशन साइट और घर लोटते वक्त उप्यूक्त सुरक्षा उपलब्द कराने को कहा है जनकारी के लिए आपको बता दे कि अफगानिस्तान में सिक्स समुदाय के महस 300 परिवार ही रहते हैं जो कि अब वहां डर के साइ में रहने को मजबूर हो गए है ऐसा ही एक हमला साल 2018 में हुआ था जिसमें 19 लोगों की मौत की खबर सामने आये थी और तब से भारत वे सिक्स समुदाय के वापिस आने के सिलसिले भी बड़े हैं फिलाल भारती विदेश मंत्राले अपने नागरिकों की सुरक्षा के लिए कड़े कदम उठा रहा है शोयता चौहन के साथ दीपो कुमार की रिपोर्ट पंजाबकेसरी.com यदि आप भी वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो किरिपा पेज को लाइक कीजे सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबाना ना भूले तक कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो